Hi friends, मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि digital id कैसे एक्टिव करना है मोबाइल में, क्योंकि अब ये सऊदी गवर्नमेंट ने एक digital id का नया ऐप लॉन्च किया है। तो उसमें आप लोगों को फ़ायदा क्या होगा कि जब आप लोग घूमने जाते हैं या किधर भी जाते हैं, बकाला में सब जाते हैं, तो आप इकामा भूल जाते हैं, पर्स भूल जाते हैं, तो इकामा सब उसमें रहता है। तो अगर आपके पास मोबाइल है तो आप लोग digital id उन लोगों को दिखा सकते हैं, तो आप लोगों को वो लोग उस आईडी को स्कैन करके छोड़ देंगे। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट करो। और भी वीडियो से आप लोग प्लेलिस्ट में वीडियो फोल्डर में जाके देख सकते हैं। digital id आप लोगों को बनाने के लिए absher अकाउंट होना ज़रूरी है। तो प्ले स्टोर में जाके आप लोग absher ऐप सर्च करो। तो देखो मैं अभी आप लोगों को एक absher ऐप दिखाता हूँ जो इस तरह का है। इसमें आप लोग digital id नहीं बना सकते। तो देखो इधर और एक absher है, देखो बाजू में, तो हाँ ये भी देखो absher इंडिविजुअल है, इसको आप लोगों को इंस्टॉल करना है। इसमें आप लोग digital id एक्टिव कर सकते हैं। ये नया ऐप अभी लॉन्च हुआ है, तो इसको लॉगिन करो। अगर आपके पास absher आईडी नहीं है तो इसको नया आप लोग एक्टिव कर सकते हैं, इसलिए absher अकाउंट वाला ही इसको एक्टिव कर सकता है। तो लॉगिन को क्लिक करने के बाद तो एक लोडिंग इंफॉर्मेशन, तो बाद में देखो इस तरह आप लोगों को आने के बाद इधर आपका आईडी इंटर करो। आईडी इंटर करने के बाद देखो absher अकाउंट का जो पासवर्ड है वो आप लोग इधर नीचे इंटर करो। बाद में नीचे देखो आप लोगों को कैप्चा आएगा, जो कैप्चा आप लोगों को दिखाई देगा वो कैप्चा इधर इंटर करो। इंटर करने के बाद नीचे लॉगिन करो। बाद में लोडिंग इंफॉर्मेशन आएगा, तो बाद में फिर एक्टिवेशन कोड जो आपके मोबाइल नंबर में आएगा तो उसको इधर इंटर करना है। जो आप लोग रजिस्टर करने के लिए absher अकाउंट यूज़ किए थे वही नंबर में एक एक्टिवेशन कोड आएगा, तो इधर इंटर करो। इंटर करने के बाद इधर क्लिक करो तो देखो इस तरह ओपन हो जाएगा। तो आप लोग को एनेबल करना है, इसको इसको परमिशन देना है। परमिशन देने के बाद देखो जब आप लोग एनेबल करेंगे तो आपका मोबाइल में अगर कोड है, जो पासवर्ड है, उसको इंटर करके इसको ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद देखो इस तरह आप लोगों को इंटरफेस आएगा। तो आप लोगों को देखो नीचे मैं सर्विस बोल के देखो अलर्ट के बाजू में एक मैं सर्विस है, उसको क्लिक करो। क्लिक करने के बाद तो थोड़ा टाइम के लिए लोडिंग इंफॉर्मेशन बोल के ऐसा दिखाई देगा।
बाद में आपका जो डाटा है ना वो पूरा इधर इसमें आप लोगों को दिखाई देगा। जो आपका इकामा नंबर है, स्पॉन्सर नंबर है, सब आप लोगों को इधर शो हो जाएगा। तो इसके लिए आप लोग थोड़ा इंतज़ार करना है।
बाद में लोडिंग इंफॉर्मेशन जब हो जाएगा तो इस तरह आप लोगों का डिटेल इधर आएगा। आप लोग नीचे भी जाके देख सकते हैं क्या क्या ऑप्शन आप लोग पढ़ सकते हैं। मैं अभी आप लोगों को digital id कैसे एक्टिव करना है वो बताऊंगा। तो आप लोग सिंपली ऊपर जाके देखो एक्टिव डिजिटल को क्लिक करो। यहाँ भी आप लोगों को पूरा इन्फॉर्मेशन आएगा जो क्लिक करते ही। तो जो नीचे जाने के बाद देखो एक्टिव digital id बोल के ग्रीन में दिखाई दे रहा है, उसको क्लिक करो। जब इसको आप लोग क्लिक करेंगे फिर एक बार आप लोगों को मोबाइल का कोड इधर डालना है, पासवर्ड पासवर्ड डालेंगे फिर ओके करेंगे तो आप लोगों को इधर देखो क्यू आर कोड इधर दिखाई देगा। बाद में नीचे जाने के बाद आप लोगों को पूरा डाटा आप लोग इधर देख सकते हैं क्या क्या है वो आप लोग पढ़ सकते हैं। तो सिंपली ऊपर जाके देखो जो क्यू आर कोड है उसको क्लिक करो। क्लिक करने के बाद देखो ये बड़ा हो जाएगा। तो आप लोग देखो इसको बड़ा होने के बाद देखो क्लिक करने के बाद जब बड़ा होता है तो वो टाइम में आप लोग एक स्क्रीनशॉट निकाल के अपने मोबाइल में रखो, ये स्क्रीनशॉट उनको काम आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो और भी हमारे वीडियो से प्लेलिस्ट में या वीडियो फोल्डर में जाके देख सकते हैं।